Hello, good morning all of the students. मैं MANOJ POONIA, UNIQUE SENIOR SECONDARY SCHOOL SIKAR के ऑनलाइन क्लासेज प्लेटफॉर्म पर आपका मोस्ट वेलकम। लास्ट वीडियो में हमने हॉर्नबिल बुक के चैप्टर नंबर सिक्स का पार्ट टू है उसको पढ़ा था। इसी क्रम में इसी चैप्टर का next and last final part third the Browning version, जो एक ड्रामा टाइप चैप्टर है। तो यहाँ पर टेपलो और फ्रैंक के बीच में आपस में कन्वर्सेशन चल रही है। जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस है वो अभी तक है उसकी जो मेंशन है उनकी बातें ही हो रही हैं, लेकिन वो अभी तक यहाँ पर प्रेजेंट नहीं हुआ है। तो टेपलो कहता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस ऐसे अध्यापक नहीं है कि लोग उसे पसंद करें, वो ये इस चीज़ को ना पसंद करता है कि लोग उसे पसंद करें। तो देखिए फ्रैंक कहता है मिस्टर क्रॉकर हैरिस, ये बात तुम श्रीमान क्रॉकर हैरिस से कहो। तो टेपलो कहता है मिस्टर क्रॉकर हैरिस, श्रीमान Crocker Harris, the funny thing is that in spite of everything, अजीब बात तो ये है कि इन सब बातों के होते हुए भी मैं उनको पसंद करता हूँ, यानी I do rather like him. The funny thing is, अजीब बात तो ये है कि इन स्पाइट ऑफ एवरीथिंग, ये सारी बातें होते हुए भी I do rather like him, मैं उसे पसंद करता हूँ। आई कांट हेल्प इट, इस पर मेरा कंट्रोल नहीं है। यहाँ पर आई कांट हेल्प इट का मीन्स लिख लेना, ये बात मेरे वश में नहीं है। एंड समटाइम्स आई थिंक, और कई बार तो मुझे लगता है कि ही seems it that seem to shrivel him up even a more, और कई बार मुझे लगता है कि वे तो ये समझ रहे हैं कि इसलिए वे और ज़्यादा सिकुड़े जाते हैं, ऐंठे जाते हैं। मुझे कई बार लगता है कि ये बात वे भी समझ रहे हैं, इसलिए वे और ज़्यादा श्रीवल हो जाते हैं। श्रीवल मीन्स सिकुड़ जाना, इवन मोर मानी और अधिक। तो यानी इन सब की, इन सब बातों के होने के बावजूद भी मैं उसे पसंद करता हूँ। तो फ्रैंक कहता है I am sure you are exaggerating, निश्चित रूप से तुम इस बात को काफ़ी बढ़ा चढ़ाकर कह रहे हो। एग्जाजरेटिंग मीन्स किसी भी बात को बढ़ा चढ़ाकर प्रेजेंट करना, प्रस्तुत करना।
तो I am sure, मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस बात को तुम काफ़ी बढ़ा चढ़ा के कह रहे हो मिस्टर क्रॉकर हैरिस के बारे में। तो टेपलो कहता है नो सर, नहीं श्रीमान, मैं कोई बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत नहीं कर रहा हूँ इस बात को। I am not, नहीं। In form the other day he made one of his classical jokes. तो वो कह रहा है कि मैं कोई बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत नहीं कर रहा हूँ। एक दिन की बात है, in form the other day, form means लिख लेना क्लास, फॉर्म मीन्स यहाँ पर इस चैप्टर में इस स्टेटमेंट में यहाँ अर्थ है क्लास, कक्षा, कक्ष। No sir I am not. In form the other day he made one of his classical joke. एक दिन उन्हें कक्षा में अपना एक पुराना चुटकुला सुनाया। एक दिन उन्होंने कक्षा में अपना एक पुराना चुटकुला सुनाया। Of course nobody laughed because nobody understood it. इसे सुनकर कोई भी क्लास में हंसा ही नहीं क्योंकि वो चुटकुला किसी को समझ में ही नहीं आया। ऑफ कोर्स नोबॉडी लाफ्ड, कोई नहीं हंसा। लाफ्ड मीन्स हंसना, नोबॉडी मीन्स कोई नहीं हंसा। क्यों नहीं हंसे? Because nobody understood it, किसी को समझ में ही नहीं आया। My self included, यहाँ तक कि मुझे भी समझ में नहीं आया। समझ में नहीं आया मुझे भी, मैं भी जानता था कि मुझे भी समझ में नहीं आया है। Still I knew he would meant it as funny, लेकिन ये तो मैं जानता ही था कि उन्होंने कोई रोचक बात सुनाई है। सो आई लाफ्ड, इसलिए मैंने हंस दिया। स्टिल I knew यानी फिर भी मैं ये तो जानता ही था कि he had meant it as funny, कि उसने कोई हास्यास्पद बात तो बताई है, कोई चुटकुला तो सुनाई है। सो आई लाफ्ड, इसलिए मैंने हंस दिया। आउट ऑफ ऑर्डिनरी पोलाइटनेस, तो लेकिन मैं जानता था इसलिए हंस दिया। ये मैंने शिष्टाचार वन से किया। पोलाइटनेस यानी शिष्टाचार के लिए मैंने ऐसा किया। And feeling a bit sorry for him for having made a poor a joke, क्योंकि मुझे उनका चुटकुला सुनने के घटिया तरीके पर दया भी आ रही थी।
यानी having made a poor joke, ये जो घटिया चुटकुला था, घटिया तरीका था सुनाने का, उस पर मुझे दया भी आ रही थी। Now I can't remember, अब मुझे भी याद नहीं है कि what the joke was, कि उन्होंने क्या चुटकुला सुनाया था। बट सपोज, लेकिन मान लीजिए, I make it, कि मैं आपको वो चुटकुला सुना रहा हूँ। Now you laugh laugh sir, अब तुम जोर से सुन हंसो। फ्रैंक लाफ्स, और जब श्रीमान हंसकर बताइए तो फ्रैंक हंसने लगा। तो सपोज करो कि मैं आपको वो चुटकुला सुना रहा हूँ या मैंने सुना दिया, तो अब तुम हंसो सर, तो फ्रैंक हंसने लगा। Taplow in a gentle throaty voice, तो टेपलो बहुत ही कोमल और रुंधी सी आवाज़ में, थ्रोटी वॉइस मानी फटी हुई रुंधी सी आवाज़ में बोला, Taplow you laughed at my little joke, Taplow तुम मेरे छोटे से चुटकुले पर हंसे हो। आई नोटिस्ड, मैंने देख लिया था। I must confess, और मुझे खुशी है, that I am pleased at the advance your Latin has made since you so readily have understood what the rest of the forum did not perhaps. मुझे खुशी है कि तुम्हारी लैटिन भाषा का ज्ञान तेजी से बढ़ रहा है, कि तुम उस मजाक को समझ गए जबकि बाकी के छात्रों को नहीं समझ आया। तो I must confess, confess means स्वीकार करना। मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ कि I am pleased, कि मुझे खुशी है कि एडवांस your Latin, कि तुम्हारा लैटिन का नॉलेज है वो एडवांस हो रहा है, बढ़ रहा है। Since you so readily have understood, इसलिए तुम आसानी से मेरा चुटकुला समझ गए। Rest for the forum did not, forum means class, बाकी क्लास के बच्चे नहीं समझे। परहैप्स now, शायद तुम, you would be good enough to explain it to them, शायद तुम इसे उन लोगों को भी समझा सकने के लायक हो गए। So that they too can share your pleasure, ताकि वे भी तुम्हारी तरह उसका मज़ा ले सके। तो उन्होंने चुटकुला सुनाया। रियलिटी तो यह है कि मुझे भी वो चुटकुला समझ में नहीं आया, बट मुझे इतना पता था कि उन्होंने कोई न कोई रोचक बात बताई है, इसलिए मैंने हंस दिया। तो उन्होंने कहा कि अब तुम अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हो उसको, so that they too can share your pleasure, ताकि बाकी शेष जो लड़के हैं क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो भी इसका आनंद ले सके। <clears throat> Next देखिए, The door up right is passed pushed open and Milly Crocker Harris enters. दाईं तरफ का दरवाज़ा खुलता है। The door up right, right means दाहिनी तरफ का, पुश्ड मानी धक्का देकर उसे खोला गया, and Milly Crocker Harris enters, और उससे मिली क्रॉकर हैरिस प्रवेश करती है। She is a thin woman in her late thirties. तो मिस्टर क्रॉकर हैरिस है, तो मिसेज क्रॉकर हैरिस है मिली, वह एक दुबली पतली महिला है जिसकी उम्र तीस के दशक के उत्तरार्ध में, थर्टी जो लेट थर्टीज मीन्स है यानी thirty eight and thirty nine. तो तीस के उत्तरार्ध का मीन्स होता है कि वो थर्टी एट या थर्टी नाइन ईयर्स ओल्ड है मिली क्रॉकर हैरिस, जिसे हम मिसेज क्रॉकर हैरिस भी कह सकते हैं, जो काफ़ी दुबली पतली है। Rather more smartly dressed than the general run of schoolmates, school masters wife, wives. तो देखिए वह साधारण अध्यापकों की पत्नियों के मुकाबले ज़्यादा सुंदर वस्त्र पहनती है। तो यानी स्मार्टली ड्रेस्ड मीन्स लिख लेना, सुंदर ड्रेस पहनती है। General run of school masters wife, जो उनके साथी अध्यापक है उनकी पत्नियों से ज़्यादा अच्छी या सुंदर कपड़े वो पहनती है। She is wearing a cap and carries a shopping a basket. वह एक बिना आस्तीन का कोट पहने हुए है। She is wearing a cap carrying a shopping a basket. वह एक बिना आस्तीन का, यानी उसके बाहें नहीं है जो कोट पहन रखा उसके, और उसके हाथ में एक मार्केट गई थी इसलिए खरीदारी की गई टोकरी उसके हाथ में है। बास्केट मीन्स टोकरी। She closes the door, वह दरवाजे को बंद कर देती है। Then stands by the screen watching Taplow and Frank, और दरवाजे को बंद करके पर्दे के पास खड़ी हुई टेपलो और फ्रैंक को देख रही है। It is a few second before they notice her, कुछ ही सेकंड बाद वे उसे देख लेते हैं। It is a few seconds before they notice her, they word use हुआ है फ्रैंक एंड टेपलो के लिए। तो कुछ ही सेकंड हुई है उसको कमरे में आए हुए, उन्होंने उनको देख लिया।
तो फ्रैंक है वो कहता है कम अलोंग। फ्रैंक जल्दी से घूम जाता है। Taplow move slowly above the desk. Frank जल्दी से घूम जाता है और मिल्ली को देखकर राहत महसूस करता है। तो आगे सुनो टेपलो, धीरे धीरे डेस्क के पास वो चला जाता है। तो come along Taplow move slowly above the desk. हाँ आगे सुनाओ टेपलो, धीरे धीरे चलकर डेस्क के पास आता है। Do not be so selfish as to keep a good joke to yourself. इतने स्वार्थी मत बनो कि एक अच्छे चुटकले को आप अपने भीतर छिपा कर रखो। यानी do not be selfish, selfish मानी स्वार्थी होना, कीप मानी रखना, गुड जोक मानी अच्छा, और your self मानी अपने आप में। तो फ्रैंक उसको एक्साइटेड करता है कि आगे बोलो, इतने स्वार्थी मत बनो कि एक अच्छा चुटकला जोक जो तुम्हें मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने क्लास में सुनाया था उसको छिपा कर मत रखो। टेल द अदर्स, दूसरों को भी सुनाओ या बताओ। He breaks off suddenly noticing Milly. Milly को देखकर अचानक चुप हो जाता है और कहता ओ लॉर्ड, अरे भगवान। यानी मिली को अचानक क्लास में या कमरे में देखकर वो आश्चर्यचकित हो जाता है और कहता है अरे भगवान, और बीच में कहते कहते रुक जाता है। Frank turns quickly and seems infinitely relieved, <clears throat> relieved at seeing Milly. Frank जल्दी से घूम जाता है और मिल्ली को देखकर राहत महसूस करता है। Frank turns quickly, turns quickly मानी जल्दी से घूम जाता है, टर्न्स क्विकली मानी जल्दी से घूम जाता है, और इन्फिनिटली रिलीव्ड मानी बिल्कुल राहत महसूस करता है, सीइंग मिल्ली यानी मिल्ली को देखकर। फ्रैंक कहता है ओ हेलो, ओ हेलो। देखो हेलो की स्पेलिंग है वो ब्राउनिंग वर्जन चैप्टर में एक यूनानी राइटर है, तो फ्रैंक के बोलता ओ हुलो, जबकि हेलो बोलते हैं अपने यहाँ पर। मिली विदाउट एक्सप्रेशन, चेहरे पर मिली के कोई भाव नहीं आए और बोली हेलो। विदाउट एक्सप्रेशन मानी बिना कोई भाव चेहरे पर लाते हुए बोली hello. She comes down to the side board, वह दीवार के पास वाली टेबल पर And put her basket on her on it. तो वह दीवार के पास वाली टेबल पर अपनी टोकरी लाकर रख देती है। साइड बोर्ड यानी दीवार के पास वाली जो टेबल है वहाँ पर अपनी टोकरी लाकर रख देती है। बास्केट मीन्स टोकरी, पुट्स मानी रख देना। टेपलो कहता है moving up to the left of a Frank whispering frantically. Frank के बाईं तरफ जाकर घबराए हुए टेपलो ने फ्रैंक के कान में फुसफुसाकर कहा, do you think she heard, क्या आप सोचते हो कि इन्होंने हमारी बातें सुन ली है, या आपका क्या ख्याल है कि इन्होंने मिल्ली ने यानी हमारी बातें सुन ली है। सी वर्ड आया है मिल्ली के लिए। Moving up to the left of Frank मानी फ्रैंक के बाईं तरफ जाते हुए, whispering in frantically, frantically means लिख लेना घबराते हुए, और विस्परिंग मानी धीरे से कानाफूसी करते हुए फुसफुसा कर कहा कि क्या आपका ख्याल है कि इन्होंने हमारी बातें सुन ली है। फ्रैंक कहता है, shakes his head comfortingly, Milly takes off her cap and hangs. सांत्वना देते हुए सिर हिलाता है, यानी सांत्वना देते हुए सिर हिलाता है फ्रैंक, और मिली अपना कोट उतार कर हॉल स्टैंड पर टांग देती है। शेक his head comfortingly मानी राहत देते हुए, सांत्वना देते हुए अपनी गर्दन हिलाता है, और मिली अपना कोट उतार कर हॉल स्टैंड पर लटका देती है। I think she did, मेरा ख्याल है कि इन्होंने सुन लिया, क्योंकि she was standing there quite a time, ऐसा लगता है कि वो काफ़ी देर से यहीं पर खड़ी थी। She was standing there quite a time. Taplow कहता if she did, अगर इसने सुन लिया, शी टेल्स हिम, तो ये सारी बातें उन्हें बता देगी। उन्हें मीन्स हिम आया है मिस्टर क्रॉकर हैरिस के लिए, श्रीमान क्रॉकर हैरिस को बता देगी। देयर गोज माई रिमूव, तो मुझे तो पास होने की कोई उम्मीद नहीं बची फिर, यानी गोज माई रिमूव, मेरा तो रिमूव गया, अब मुझे पास नहीं कर सकता, पास होने की कोई उम्मीद ही नहीं होगी यदि इसने सुन लिया और ये सारी बातें इन्होंने मिस्टर क्रॉकर हैरिस को बता दी।
तो फ्रैंक कहता है नॉनसेंस, बेकार की बातें मत करो। He crosses to the fire place, वह अंगीठी के पास पहुँच जाता है। फायर प्लेस मानी जहाँ आग आग जलाई जाती है वहाँ पहुँच जाता है। Milly take the basket from the side board, Milly side board से बास्केट उठाकर move above the table and puts the basket on it. तो मिली साइड बोर्ड से बास्केट उठाकर मेज के आगे जाकर टोकरी उस पर रख देती है। तो मिली अपनी बास्केट को साइड बोर्ड से उठा लेती है, साइड बोर्ड यानी दीवार के पास बनी हुई टेबल से, और move above the table and put the basket on it. Milly कहती है टू टेपलो, मिली टेपलो से कहती है वेटिंग फॉर my husband, मेरे पति का इंतजार कर रहे हो क्या? टेपलो कहता है moving down left on the table, अरे यस। टेपलो टेबल के बाईं तरफ जाते हुए कहता है जी हाँ, अरे यस, हाँ मैं I am waiting for your husband, मैं तुम्हारे पति का इंतजार कर रहा हूँ। तो मिली कहती है he is sat at the bursar and might be there quite a time. वह तो कोषाध्यक्ष के पास है। ब्रूसर मीन्स लिख लेना कोषाध्यक्ष, यानी जो इकोनॉमिक के जो पॉलिसीज हैं उनको देखता है स्कूल में, कैशियर, तो कैशियर कह सकते हो ब्रूसर को। तो वह तो कोषाध्यक्ष के पास है और वहाँ पर उसे ज़्यादा समय भी लग सकता है। If I were you I would go, अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो यहाँ नहीं ठहरती। अब देखिए इफ आई वर, आई के साथ भी क्या यूज हुआ है यहाँ पर वर, जो आपको इस चैप्टर में पहले भी बताया था। ये कंडीशनल सेंटेंस पार्ट नंबर टू, जहाँ पर इमेजिनरी सेंटेंस होते हैं वहाँ पर जहाँ कोरी कल्पना की जाती है वहाँ पर सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, वर का ही यूज किया जाता है। यदि मैं तुम्हारी जगह होती तो यहाँ पर नहीं रुकती, but I am not here, लेकिन मैं तुम्हारी जगह हूँ नहीं ना। टेपलो डाउटफुली, टेपलो को इस बात पर थोड़ा सा डाउटफुली होता है, संदेहास्पद होता है। He said most particularly I was to come. तो उसे संदेहास्पद होता और उन्हें जोर देकर कहा था कि मुझे यहाँ मौजूद रहना है। तो टेपलो ने मिल्ली को बताया कि he said most particularly, particularly means उसने जोर देकर कहा है मुझे विशेष रूप से कि I was to come, कि मुझे यहाँ मौजूद रहना ही है। तो मिल्ली बोली वेल अच्छी बात है, why don't you run away for a quarter of an hour. ठीक है, लेकिन पंद्रह मिनट के लिए तो यहाँ से भाग क्यों नहीं जाते आप। क्वार्टर मीन्स वन फोर्थ और वन आवर में सिक्सटी मिनट्स होती है, तो एक क्वार्टर को हम फिफ्टीन मिनट्स कह सकते हैं। तो ठीक है, लेकिन आप फिफ्टीन मिनट्स के लिए यहाँ से भाग क्यों नहीं जाते? एंड कम बैक, और फिर वापस आ जाना। She unpacks some things from the basket, वह टोकरी में से कुछ सामान निकालती है। शी अनपैक्स, अनपैक्स मानी खोलती है, सम थिंग्स मानी कुछ वस्तुएं, from the basket means basket से निकालती है। टेपलो कहता है सपोजिंग, कल्पना करो, मान लीजिए, he gets here before me, मान लीजिए कि मेरे यहाँ से लौटने से पहले ही वो यहाँ आ जाए तो, supposing he gets here before me, यानी मैं यहाँ वापस आऊँ आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स, उससे पहले वो आ जाए तो। तो मिली स्माइलिंग, तो मिली मुस्कुराते हुए कहती है I shall take the blame, तो उसका दोष मैं अपने पर ले लूँगी। She takes a prescription out of, prescription means लिख लेना दवाइयों की एक पर्ची। तो उन्होंने टोकरी में से दवाइयों की एक पर्ची है, वो चिट्ठी है, वो निकाली। I tell you what, और मैं तुम्हें बताती हूँ कि क्या करना है। You can do a job for him, मैं तुम्हें बताती हूँ क्या करना है, तुम उनका एक काम कर सकते हो। You can do a job for him, him आया मिस्टर क्रोकर हैरिस के लिए, तुम उसके लिए काम कर सकते हो। टेक दिस प्रिस्क्रिप्शन, ये एक केमिस्ट यानी मेडिसिन की पर्ची है, टू the chemist, और आप केमिस्ट की दुकान पे जाइए, and get it made up, और वहाँ से ये दवाइयाँ वो तैयार करा के लाओ।
टेपलो, ठीक है, all right. Mrs Crocker Harris, ठीक है, Shrimati Crocker Harris. He crosses toward the door up right, वह दाईं ओर के दरवाजे की तरफ जाता है और दवाइयाँ लेने के लिए चला जाता है। तो ये था आपका जो चैप्टर था, चैप्टर नंबर सिक्स Hornbill का, जिसमें एक स्कूल की कंडीशन के बारे में बताया गया कि what think about the teachers and teacher think about the students, कि बच्चे हैं वो टीचर्स के बारे में क्या सोचते हैं, स्कूल की कंडीशन क्या है, स्कूल में टीचर क्या सोचते हैं और स्टूडेंट क्या सोचते हैं टीचर्स के बारे में। तो ये आपका एक ड्रामेटिक चैप्टर था, चैप्टर नंबर सिक्स Hornbill का, जो इसका part third and last final part था। इसके जो क्वेश्चंस हैं उनकी पीडीएफ है आपको इस वीडियो के बाद मिल जाएगी, जो अपनी नोटबुक में आपको हर हालत में कंपलसरी है करना। तो thank you for watching the video. Stay home, stay safe.